Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate books का ऑथर एंड मोटिवेशनल स्पीकर। आज मैं दो टर्म्स आपके साथ इंपॉर्टेंट टर्म्स नोट लिखा है। इंपॉर्टेंट टर्म्स कौन सी हैं? टू कन्फर्म the deal एक तो ये है, और subject to confirmation of the deal ये लिखा है। दो चीज़ें हैं, दोनों का मतलब सेम ही है। ये इंपॉर्टेंट टर्म्स कब यूज़ होती हैं? यदि आप real estate एजेंट के तौर पर काम कर रहे हो और कोई परचेजर पार्टी आपको पैसे देती है deal को कंफर्म करने के लिए या deal के लिए पैसे देके चली जाती है। कई बार कोई और भी कारण होते हैं, पार्टी के पास समय नहीं है, या कोई मतलब हमने भी कोई real estate जो एजेंट है उसने भी कोई सेलर के साथ ऐसी कोई बात, कई बातें खोलने वाली होती हैं जो सेलर और परचेजर के सामने नहीं खोला जाता, क्योंकि कहने को बात अलग अलग है कि हमने आमो सामने deal करवानी है, करवाते हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो सेलर के साथ अलग में की जाती हैं और जो परचेजर के साथ अलग में की जाती हैं। चाहे रेट का कोई डिफरेंस नहीं होता उसमें, कोई किसी के साथ मतलब चीटिंग का कोई काम नहीं होता, लेकिन फिर भी बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो हमने सेलर को अलग तरीके से अपने इंटरेस्ट को आगे रख के मनवानी होती हैं या परचेजर को अलग तरीके से रख के मनवानी होती है। यदि आप परचेजर आपके पास पैसे रख के चला गया और वो पैसा की रसीद मांगता है आपको भी सौदा करने के लिए, ये लो पकड़ो 1 लाख रुपया और हमें इसकी रसीद बना दो, तो रसीद ये बनानी है कि रिसीव्ड रुपीज़ 1 लाख, यदि आपके पास 1 लाख है, from Shri so and so, purchaser का नाम लिख देना है, आगे लिख देना है किस प्लॉट के लिए ली है या घर के लिए ली है, आगे साथ में लिख देना है टू कन्फर्म the deal, ये जरूर लिखना है। यदि आपने टू कन्फर्म the deal ना लिखा तो इसका मतलब ये समझा जाएगा कि deal आपके पास पहले ही कन्फर्म है या आप deal के ओनर हो। टू कन्फर्म the deal और subject to confirmation of the deal, ये लिखने से क्या फर्क पड़ेगा? यदि कोई चांस हो जाए परचेजर आपके पास पैसे दे के गया और सेलर के साथ आपकी बात ना बने, सेलर बेचने से मुकर जाए या सेलर का कहीं अपने जाने से पहले ही कोई सौदा हो जाए, तो वो जो पैसा है हम उसको एज it is वापस कर सकते हैं। यदि ये दोनों में से एक कोई लाइन लिखी होगी तो परचेजर है जो आपके ऊपर डबल अमाउंट का क्लेम नहीं कर सकता, आपकी कहीं कंप्लेंट नहीं कर सकता, आपकी कहीं लीगल जिम्मेवारी नहीं बनती। सिर्फ ये है कि आपने उसके जो पैसे लिए वो पैसा मोड़ना है। यदि deal कंफर्म हो जाती है तो वो पैसा डाल के बाकी अमाउंट उससे लेके एडवांस अपना कर देना है, मतलब एग्रीमेंट कर देना है, या सीधी रजिस्ट्री करवानी है सीधी रजिस्ट्री करवा देनी है, वो पैसा उस deal में एडजस्टेबल होगा। तो यह सिर्फ टेक्निकल चीज़ है कि हमने यदि आप किसी से लाख रुपए ले लिया और ये बात नहीं लिखी टू कन्फर्म the deal ही नहीं की, तो ये चीज़ डिनोट करती है कि हम ही deal में अथोराइज्ड सिग्नेटरी हैं।
आप ऑथोराइज सिग्नेटरी नहीं हो, आप ऑथोराइज नहीं हो deal के, सिर्फ आप उसकी ट्राई के लिए एक प्रॉपर्टी डीलर की, प्रॉपर्टी एजेंट की हैसियत से deal को सिरे चढ़ाने के लिए वो पैसे लेके जा रहे हो और पैसा लेके सेलर के साथ बात करोगे। यदि परचेजर की सारी टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर बात बन जाए तो परचेजर को टेलीफोन कर दो कि सर इस तरीके से ये deal हो रही है, ये इन शर्तों पे हो रही है, बताओ पैसे दे दें या ना दें। यदि वो कहे दे दो तो ठीक है, दे देना आगे। यदि वो कहे भी नहीं, कोई ऐसा कोई इसमें गड़बड़ है या हम इन शर्तों पे करते हैं या रेट ज़्यादा है या टाइम कम मिल रहा है, इसके ऊपर करें तो वो पैसा वापस लेके आ जाना है। और ये जो पैसा आपने लिया हुआ है ये उसकी अमानत है, परचेजर की अमानत है, और अमानत में खयानत नहीं करना। ये पैसा उसी का है, उसी का रहेगा। यदि आप deal सिरे चढ़ा गए तो वो पैसा उसमें deal में एडजस्ट हो जाएगा, otherwise you will have to refund the money, आपने उसका पैसा उसको वापस कर देना है। सो दोस्तों ये बात बहुत टेक्निकल है, छोटी बात है, लेकिन यदि आप real estate एजेंट के तौर पर काम कर रहे हो तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। जब परचेजर से आप सौदा पक्का करने के लिए पैसे लेते हो तो ये बातें आपने ध्यान रखनी है। ये इसी तरीके से यदि छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे, सीखते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, तभी हम आगे बढ़ते जाएंगे। पढ़ेंगे हम तभी तो आगे बढ़ेंगे हम। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो और कमेंट बॉक्स में जाके आप अपना सवाल कोई लिख दो, नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो लिख दो, जिसमें कोई प्रॉब्लम लग रही है, इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम लग रही है वो भी लिख सकते हो आप। बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा, तब तक आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को प्यार दो। चैनल बहुत, मैं मतलब अभी देख लो रात को 11 बजने वाले हैं, मैं जितना मर्जी टाइम निकालता हूँ, जैसे मर्जी टाइम निकालता हूँ, कोई अच्छी चीज़ मेरे पास आती है तो मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करने के लिए तैयार रहता हूँ। और इस तरीके की जो हमारे ये टेक्निकल चीज़ें हैं हमारी ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा मिलती हैं आपको, और कई बार आप वो ट्रेनिंग लेने के बाद बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं लोग, और डेफिनेटली फ्रॉड से तो बचते ही बचते हैं। सो बहुत ज़रूरी है कोई भी काम करना है हमने सीख के करना चाहिए, सीखो और आगे बढ़ो, तभी हम मतलब ये सीखेंगे पढ़ेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे। Thank you very much.